सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बताएंगे कि फ़ोन को हम रीसेट कैसे कर सकते हैं। अगर आप रीस्टोर करना चाहते हो फ़ोन को तो आप इजीली कर सकते हो। क्या होता है कि फ़ोन बहुत बार स्लो हो जाता है, फ़ोन हैंग करने लगता है, तो रीस्टोर कीजिए। रीस्टोर करने से फ़ोन आपका पूरा नए तरीके से बन जाएगा और अच्छे से काम भी करेगा। ठीक है, मैं बहुत बार एक साल या फिर दो साल पर फ़ोन को रीसेट करना चाहिए जो कि गाइस आपका फ़ोन भी अच्छे से काम कर पाए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं, रीसेट कैसे करना है। देखिए दोस्तों, रीस्टोर करने के लिए अपने फ़ोन का सेटिंग ओपन कीजिए, फॉर्मेट रीस्टोर करने के लिए। दोस्तों देखिए, सेटिंग जैसे आप ओपन करते हैं तो आपको यहाँ पे एक एडिशनल सेटिंग नाम से एक ऑप्शन मिलता है। देखो गाइस, एडिशनल सेटिंग यहाँ पे दिख रहे हैं। इजीली ये जो एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन दिख रहा है आप भी ढूंढ लीजिएगा और सिंपल से आपको एडिशनल सेटिंग पे क्लिक कर लेना है। जैसे आप एडिशनल सेटिंग पे आओगे उसके बाद दोस्तों सबसे लास्ट में आना है और एक देखो बैकअप एंड रिस्टोर का ऑप्शन दिख रहे हैं। ईजिली हम बैकअप एंड रिस्टोर करना है अपने फ़ोन को, तो सिंपल से इस पर क्लिक करते हैं। इरेज ऑल डाटा पे क्लिक करना है। उसके बाद नीचे में फॉर्मेट रिस्टोर इसी को बोलते हैं, इरेज ऑल डाटा फिर से क्लिक करना है। यहाँ पे देखो दिख रहा है, यहाँ पे क्लिक करने के बाद गाइस आपको फ़ोन का लॉक देना है, जो भी आपका पैटर्न लॉक हो, पासवर्ड लॉक हो, देने के बाद फ़ोन आपका ऑटोमेटिक से रिस्टोर हो जाएगा। ठीक है, और रिस्टोर होने के बाद आपका फ़ोटो, वीडियो और कॉन्टैक्ट नंबर सारे डिलीट हो जाते हैं। अगर आपका इंपॉर्टेंट फ़ोटो वीडियो है उसको आप कोई दूसरे फ़ोन में ले लीजिएगा, या फिर चिप्स वगैरह लगा है, सिम वगैरह लगा है, सिम को आप फ़ोन से निकाल लीजिएगा, उसके बाद ही रिस्टोर कीजिएगा। वैसे मेरा फ़ोन अभी स्लो नहीं हुआ है, मेरा फ़ोन अच्छे से वर्क कर रहा है, मैं वैसे रिस्टोर करने वाला नहीं हूँ। अगर आप करना चाहते हैं तो इस टाइप से कर सकते हैं। अगर आपका रिस्टोर करने में कोई प्रॉब्लम आती है, अगर आपका कोई दिक्कत आता है तो हमसे कमेंट में पूछ भी सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much. Comment.